हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है काउंटिंग फिगर्स। सबसे पहले हम फर्स्ट पार्ट लेते हैं स्क्वायर। हमारे पास कुछ फिगर्स गिवन है, हमें बताना है कि इस फिगर के अंदर टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर्स हैं वो कितने हैं। अब जैसे ये फिगर है, ये थोड़ी आसान फिगर है, आप काउंटिंग करके भी इसके, अ, स्क्वायर निकाल सकते हैं। लेकिन अगर हम देखें, अगर हमारे पास ऐसी कोई फिगर आ जाए या फिर इतनी बड़ी कोई फिगर आ जाए तो हम नंबर ऑफ एन स्क्वायर कैसे निकालेंगे? हम सिंपली काउंटिंग करके तो अब हम स्क्वायर की वैल्यू नहीं निकालेंगे, तो कैसे निकालेंगे स्क्वायर्स? देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेफ्ट साइड से और राइट साइड से दोनों साइड से हम नंबरिंग करेंगे। अब देखिए, जैसे ये क्या है, वन, यहाँ पे टू, ठीक है। इस तरफ भी ये हमारे पास क्या है, फर्स्ट बॉक्स, और ये हमारे पास क्या है, सेकंड बॉक्स, ठीक है। जस्ट हमें क्या करनी है, इनकी नंबरिंग करनी है। उसके बाद हमें क्या करना है, वन की मल्टीप्लाई वन के साथ और टू की मल्टीप्लाई टू के साथ, ठीक है। देखिए, वन की मल्टीप्लाई हम वन के साथ करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, वन। टू की मल्टीप्लाई हम किसके साथ करेंगे, टू के साथ करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, फोर। अब इन दोनों को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। Four plus one five. That means इस फिगर के अंदर जो टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर्स हैं वो हमारे पास कितने हैं, फाइव। अब देखिए, आप काउंटिंग करके भी देख सकते हैं, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ और ये एक जो पूरा है फिफ्थ, ठीक है। लेकिन ऐसे एक एक को काउंटिंग करने से अच्छा है कि आपको ये ट्रिक पता होना चाहिए, वन की मल्टीप्लाई वन के साथ, टू की मल्टीप्लाई टू के साथ, दोनों की मल्टीप्लाई करके एडिशन करना, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, अब हमारे पास ये फिगर है सेम, हमें क्या बताना है, नंबर ऑफ स्क्वायर्स बताने हैं। सबसे पहले हम फर्स्ट स्टेप क्या करेंगे, नंबरिंग करेंगे लेफ्ट साइड से, ऊपर से नीचे और लेफ्ट साइड से। सबसे पहले देखिए, ये हमारे पास क्या है, फर्स्ट बॉक्स है, ये हमारे पास second box and this one is our third box, ठीक है। अब फिर ऊपर से नीचे, ये फर्स्ट बॉक्स है, ये सेकंड बॉक्स है और ये हमारे पास क्या है, थर्ड बॉक्स, ठीक है। सिर्फ हमें नंबरिंग कर ली। अब क्या करना है, वन की मल्टीप्लाई वन के साथ, टू की मल्टीप्लाई टू के साथ एंड थ्री की मल्टीप्लाई थ्री के साथ। देखिए, वन की मल्टीप्लाई वन के साथ, टू की मल्टीप्लाई टू के साथ, थ्री की मल्टीप्लाई थ्री के साथ। यहाँ पे लिख लेंगे हम, वन की मल्टीप्लाई वन के साथ करेंगे तो वन, टू की मल्टीप्लाई टू के साथ करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, फोर, थ्री की मल्टीप्लाई थ्री के साथ करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, नाइन। अब nine plus one ten, ten plus four fourteen. That means जो total number of N squares हैं इस फिगर के अंदर वो हमारे पास कितने हो जाएंगे, फोर्टीन। अब देखिए, जैसे फर्स्ट फिगर थी, यहाँ पे तो आपने आसानी से काउंट कर लिया था कि नंबर ऑफ एन स्क्वायर्स कितने हैं, लेकिन अब क्या आप इस फिगर के अंदर काउंट कर सकते हैं ऐसे वन टू थ्री?
हमें कुछ ना कुछ हमारे पास मिस्टेक हो ही जाएगी अगर हम इसको नॉर्मली काउंट करने लगेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम स्क्वायर निकाल सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब हमारे पास फिगर को थोड़ी और बड़ा कर दिया गया है, इसमें भी हमें क्या बताना है, नंबर ऑफ एन Squares बताने हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, नंबरिंग, ऊपर से नीचे और लेफ्ट से राइट। अब देखिए यहाँ पे first box, second box, third box, fourth and fifth, ठीक है। अब ऊपर से नीचे नंबरिंग करेंगे, first, second, third, fourth and fifth, ठीक है। अब क्या करना है, वन की मल्टीप्लाई वन के साथ, टू की मल्टीप्लाई टू के साथ, थ्री की मल्टीप्लाई थ्री, फोर की मल्टीप्लाई फोर एंड फाइव की मल्टीप्लाई फाइव के साथ। अब देखिए वन की मल्टीप्लाई वन के साथ, टू की मल्टीप्लाई टू के साथ, थ्री की मल्टीप्लाई थ्री के साथ, फोर की मल्टीप्लाई फोर के साथ एंड फाइव की मल्टीप्लाई फाइव के साथ, ठीक है। अब यहाँ पे लिखिए वन की मल्टीप्लाई वन के साथ करेंगे तो वन, टू की मल्टीप्लाई टू के साथ करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, फोर, थ्री की मल्टीप्लाई थ्री के साथ करेंगे तो नाइन, फोर की मल्टीप्लाई फोर के साथ करेंगे तो सिक्सटीन और फाइव की मल्टीप्लाई फाइव के साथ करेंगे तो ट्वेंटी फाइव, ठीक है। हमने सबसे पहले क्या की, नंबरिंग की, उसके बाद जो सेम टर्म्स है उनको क्या किया, मल्टीप्लाई किया। अब हमें क्या करना है, सिंपली इनका क्या करना है, एडिशन करना है, ठीक है। अब देखिए sixteen plus nine twenty five, twenty five plus twenty five fifty, fifty plus four fifty four and fifty four plus one fifty five. तो टोटल हमारे पास एडिशन करके हमारे पास क्या आ जाएगा, फिफ्टी फाइव। That means जो ये हमारे पास फिगर गिवन है इसके अंदर कितने Squares हैं, हमारे पास फिफ्टी फाइव Squares हैं, ठीक है। इस तरीके से अब आप अगर आपको यहाँ पे सिक्स एक और एडिशन कर दिया जाए यहाँ पे सिक्स, तो कुछ भी नहीं करना, तो सिक्स की मल्टीप्लाई सिक्स के साथ थर्टी सिक्स, तो फिर इसके अंदर थर्टी सिक्स भी ऐड हो जाएगा। इस तरीके से जो आप Squares हैं कि किसी भी फिगर के अंदर नंबर ऑफ एन Squares कैसे फाइंड आउट करते हैं, आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है।